शिवान के सिसाई मेले में इस वक्त हैं और एक सिंधी नसल का घोड़ा हमारे साथ है इसका प्राइज इस बार इस मेले में लगबग आठ लाग रुपया रखा गया है और ये कई तरह के जो है इसको फोजन प्रोफा जाता है और काफी तेज भागता है घोड़ा इसके 40 की स् गोड़े की दाम आठ लाग रुपय क्यों है और क्या इसकी खाषित है इस इंदी नसल का घोड़ा है और बहुत इन लोगों की नसल जो है तेज चलते हैं ये अभी तक आठ मोटर साइकिल बीजयता है हिंदुस्तान के आठ मोटर साइकिल बीजयकर्स पहां से ओंस आया था सब्सक्राइब दूद, बदाम, मद, भी, जई, शन्ना के दाना में रहता है ये तो हम लोगों का खालदानी किसा है परिभार पहले से ही रखता है इसमें आठ मोटर साइकिल जीता है उसके बाद से तो दस बारस सेकंड पूईशन भी लाया है पहले जब ही बच्चा था तो अभी आप यहां के लिए लाए है और प्रहास है कि हम विजय होंगे इस बार इसमेले में आपकी भी घुड़े काशी कर्शा हो रही है कि अभी चालिस की स्पीज में चलना है कितने सालों से स्कूले कभी दिग अभी अभी तो बहुत ज़्टी ही खरीदा गया है लेकिन अपने यह आतमी के पास यह था जो अभी फाग निल्प ने अभी सब मन इससे ज्यादा कोई गोड़ा नहीं है अभी इसका दाम साड़े साथ लाग इसका दाम पांच लाग वह बच्चा पीद इसी के साथ खरीदा गया है अधाई लाग का अभी उना कंद है बाज नहीं सौक से रखे हैं बेचने किन्ना काम नहीं एक गोड़े पर इस बुझनेस वाले बिजनेस ख़गा करके अपना बिजनेस चलाएंगे दुनिया में तो हो इंडिया में तो उनका नाम नहीं होगा और कोई भी आदमी जिता है तो नाम के लिए जीता है यह आप भी नाम से बहुत हैं कई देखने कि भी पहां पाचान होती है इस वार उमीद अपने प्रिशना पांडे जी हमारे साथ और बताया कि प्रकार इस भोड़े के जाम है लगभा लुबग आठ लाक रूपया है और यह सिंधी नसर के खोड़ा इसकी लगभा चालीस की है और इंक पूरा उमीद है कि यह गोड़ा इस जो रेसा यूजित होने वाला है इसमे बेहतर तरीके से जो है रेस निकालेगा क्योंकि यह पहले भी लगभग 15 मैचों में हिसा ले चुका है काफी बेहतर पर दोखम किया है लगभग 8 वाइक सोवर अन्यस जो समाने है जो जी चुका है अंकित कुमार सिंग नुजेटिन सिवान